हर कोई चाहता कि हम भी घर पर इतने टेस्टी खिले-खिले नूडल्स बनागे त्यार करें वर हम नहीं बना पाते हैं तो आज मैं आपको होटला और रेस्ट्रों की ऐसी सीक्रेट रेस्पी बताऊंगा इस तरह से आप एग नूडल्स बनाएगे ना बहुत ही टेस्टी और खिले-खिले बनेंगे और अगर आप सीखना चाते हैं आप वीडियो को आपने बिना स्किप के अंतर जरूर देखना है चलिए रेस्पी शुरू करते हैं सबसे पहले एक किलो यहाँ पे मैंने हाब बॉयल नूडल लिया है यह दो तरह के होते हैं एक हाब बॉयल एक हाड बॉयल जो हाब बॉयल होते हैं इनको बॉयल करने में टाइम कम लगता है तो एक बरतन में सबसे पहले आपने पानी को बॉयल कर लेना है दो चमच आप उसमें ऑईल की ढाल दीशे और जैसे पानी अच्छी तरह से उबल जाए इसके बद आपने इसमें नूडल से एड़ करते ने है और अच्छी तरह से एक बद नूडल को ना पानी के साथ मिक्स कर लेना है अब मैंने यहां पर ऑईल का यूज क्यों किया जब आपके नूडल से बॉइल होंगे या आप समय चिपकेंगे नहीं तो यह देखिए गैस की फ्लेम मैंने हाई रखी दी जब तक यहां पर बॉइल नहीं है और इसके बद आपने गैस की फ्लेम चुआ पो मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में इनको तीन से चार मिंट तर पकाना है वैसे तो हाप बॉइल नूडल जो तीन मिंट में बॉइल हो जाते हैं पर आप एक बबर चेक कर सकते हैं और कि देखिए जो साइडों में जाग आता है इसको आपने निकाल देना है और जो हाड बॉइल नूडल होते हैं अगर आपने उनको बॉइल करना हो तो उनको बॉइल करने में 9-10 मिंट का टाइम लगता है कभी आप पैकिंग देखेंगे ना उनकी तो उनके ओपर लिखा होता है कितने टाइम तक आपने इनको बॉइल करना है और कि देखिए यहाँ पर 3 मिंट हो चुके हैं बॉइल करते हो मुझे नूडल्स को और इस तरह से आप प्रेस करके देख लीशे इनके अंदर एक लाइन जैसी होती है जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो वो लाइन जो है न वो खत्म हो शाती है तो इसके बुद आपने नूडल्स को चान लेना है और चानने के बुद आप इनको खुले से बरतन में डाल देशे तकि जल्दी से ठंडे हो जाएं और कि देखिए चमबच की साहता से इनको बिखेर दीशे बिखेर ना जुरूर है इकटे करके रखना है और कभी भी नूडल्स को ओबरकूक नहीं करना है ओबरकूक करेंगे नूडल्स खाने में अच्छे टेस्टी नहीं लगते हैं और इसके पूद आपने इसमें थोड़ा सा ओईल डाल देना है ओईल से क्योंगा ये नूडल्स में आप समें जैसे ठंडे हो जाएंगे ना चिपकेंगे निये और एक बाद अगर आप जादा कॉंट्रीटी में नूडल्स बॉयल कर लेते हैं तो आप इनको फ्रीज में दो से तीन दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं तो ये देखे नूडल्स हमारे ठंडे हो चुके हैं और क्या खिले खिले नूडल्स बॉयल हुए हैं तो आगे से आप कभी भी नूडल्स बॉयल करेंगे इस तरह से आप इनको बॉयल करके देखे और यहां मैंने एक बॉयल लिया है सबसे पहले हम उसमें एक तोड़ेंगे तो यहां पर मैं चार अंडों का यूज़ कर रहा हूँ एक नूडल्स बनाने के लिए अगर आप जादा कॉंटिटी में बना रहे हैं जादा एक का यूज़ भी कर सकते हैं और अगर आप एक नहीं खाते हैं तो आप एक को स्किप कर देशे साथ में मैंने थोड़ा सा इसमें नमग भी यड़ किया है और इसके बद आपने अंडों को अच्छी तरह से फेंट लेना है यह देखिए एग वाइड और एग योग को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है और इसके बदम इसमें थोड़ी सी सबजियों का यूज़ भी करेंगे यहां मैंने पत्ता गोबी लिए आदा फूल देखिए पत्ता गोबी का लिए इसके अंदर जो हार डंटल होता है इसको आपने निकाल देना है क्योंकि इसको पकने में थोड़ा सा टाइम जादा लग जाता है तो यह देखिए इस तरह से हार डंटल को निकाल लिए और सबसे अदिक्कत होती है कटिंग करने में जब भी नूडल समनाते हैं कटिंग निकरवाते हैं देखिए आपने पत्ता गोबी के अंदर से थोड़ा सा फूल निकाल लेना है जोर से प्रेस कीशिए फिर यह अच्छी तरह से सैट हो जाता है इस तरह से आप इसकी एक बराबर कटिंग कर सकते हैं और बिल्कुल भरी कटिंग भी निकी है देखिए मैंने थोड़ी सी मोटी मोटी कटिंग की है और आदा पीस से हाँ पर मैंने गाजर का लिया है छोटा सा पीस आप गाजर का काट दीशे उसके बदा आपने गाजर को देखिए इस तरह से लंब लंबा काटना है और इकठा कर के पकड़िये, इस तरह से आप गाजर की जूलिन कार्टिंग कर सकते है और जब भी आप गाजर कार्टे हैं, आराम से कार्टिंग करने है गाजर थोड़ी सी हाड होती है, यह देखिए गाजर भी कट गई यह रही शिमला मिर्शी, आदा पीस यहां पर मैं शिमला मिर्श का यूज़ कर रहा हूँ इस तरह से शिमला मिर्श को आप जूलिन काट दीश है और रेड यलो बेल पेपर का भी मैंने साथ में यूज़ किया है लाल और पीरी शिमला मिर्शी भी डाली है और एक यहां पे हम प्याज का यूज करेंगे तो प्याज को भी आपने इसी तरह से काट लेना है और इसके साथ हम थोड़ा सा हरा प्याज भी आइड करेंगे तो हरा प्याज भी आपने इसी तरह से लंबा लंबा काटना है देखिया और थोड़ा सा मोटा मोटा काड़ना है तो सब्सक्राइब कटी हो गई अब यहां मैंने एक चैनीज बोक ली है सबसे पहला हम इसमें ऑईल आइड करेंगे सरसों के देल को छोड़के आप कोई भी बेस्टेबल आइल यूज यहां पर कर सकते हैं और के देखिये एक पड़ा चमच यहां मैंने ओईल आइड कर दिया है कडाही के चारों तरफ आपने ओईल को गर्म करके गुमाना है कडाही को थोड़ा सा सीजन कर लेना है इससे क्या होता है कडाही ना नॉस्टीक हो याती है और इसके बता हम इसका जो ओईल है उसको निकाल लेते है थोड़ा साइल छोड़ना है सबसे पहले कडाही में हम अंडे एड़ करेंगे और गैस की फ्लेम आपने एक्टम लो रखनी है सबसे बता हम इसका ओमलेट बनाएंगे आप चाहें नॉस्टीक में भी अंडों का ओमलेट बनाके त्यार कर सकते हैं अगर आप कडाही में नहीं बना पाते हैं तो यह देखिए अच्छी तरह से मैंने अंडों को ना कडाही के अंदर फैला दिया है और गैस की फ्लेम यहाँ पर मैंने मीडियम रखी है सबसे पहले आपने साइडों से ओमलेट को पकाना है सेंटर से नहीं सेंटर से कडाही थोड़ी गर्म रहती है और जैसे ओमलेट अच्छी तरह से पक जाएगा इसके बदा आप इसको फोल्ड कर दीशे कर देखे तो आप देख सकते हैं सेंटर से कडाई का टेमपरिशे थोड़ा सा ज़ाधा रहता है तो कलर थोड़ा सा ज्यादा आ गया इसमें तो इस तरह से आप इसको फोल्ड कर लीए और फोल्ड करने के बद या तो आप इसको चॉपिंबोड के ओपर कर लिए या कडाही में आप इसके टुकड़े टुकड़े इस तरह से कर देने हैं और थोड़े सा आपने इसके मोटे मोटे पीसीज करने है ताकि जब हम नूडल्स कहा है तो हम पता भी चले कि हम एक नूडल्स कहा रहे हैं वाँ पे इसके बद इनको प्लेट में निकाल लेशे इसी बोक में थोड़ा सा ओल एड़ करेंगे तो एक बड़ा चमच यहां आप मैंने देखिए ओल का एड़ कर दिये ओल क अब थोड़ा सा गरम कर लीजे जैसे तो तो ठोड़ा गर्म होचाएगा इसके बोद आपने इसमें बारी कटवा लसून एड़ करना है तो एक च्छूटा चमच आप बारी कटवा लसून एड़ कर दिजे एक आपने साबूत मिर्च लेनी है उसको लंब लंब काड़ कर द इनको पकने में थोड़ा सा टाइम भी जाता लगता है गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है लगो 30 सेगंड तक आपने इन सब्जियों को आपने हाई फ्लेम में पका लेना है जादा भी नहीं पकाना है सिर्फ आपने का मोईस्टर खतम करना है और इसके बदा आपने इसमें पत्ता गोबी और गाजर भी आड़ करते नहीं है अब जब भी आप नूडल्स बनाते हैं पत्ता गोबी और गाजर को आपने ज़्यादा नहीं पकाना है इनको ज़्यादा पकाएंगे तो जब आप नूडल्स खाते हैं तो सब्जियों का करंच वब बिल्कुल भी मुह में नहीं आता है तो इनको भी आपने हाई फ्ले में 30 से 40 सेगंड तक ही पकाना है यह देखिए सब्जियां सॉफ्ट हो चुकी हैं इसके पूद आप इसमें नूडल्स एड करते हैं यहापे मैं एक पोर्शन नूडल्स मना रहा हूँ बाकी जो नूडल्स हैं उनको मैंने फ्रीज में स्टोर करके रख लिया है जैसे हमारे पाद दूसरा नूडल्स का उड़ आता है तो हम क्या करते हैं उनको हलका सा माइक्रूबे में गर्म करते हैं और इसी तरह से प्रोसेस चालू रखते हैं तो इसके बाद आपने नूडल्स को सबजीओं के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा अपने इनको अच्छे से गर्म भी कर लेना है अब ही आपने इसमें नमक वेरा कुछ नहीं आड़ करना ये देखिए सबसे बहले अच्छे से सबजियों के साथ इनको mix कर लीजे और अच्छी तरह से इनको गर्म भी कर लीजे नमक पहले डाल देंगे सबजियां पानी चोड़ देंगी सबजियां पानी चोड़ेंगी आपके नूडल्स खिले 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 लेनी बनेंगे एक छोटा चमच देखिए मैंने इसमें नमक एड़ कर दिया है एक छोटा चमच मैंने इसमें एरमेट पॉर्डर एड़ कर दिया है एक छोटा चमच यहां पर देखिए विनेगर एड़ करेंगे साथ में आपने इसमें एक से डेड़ छोटा चमच डार्क सोय सॉस एड करनी है अगर आपके स्लाइट सोय सॉस हो तो आप थोड़ी सी कुटिटी बढ़ा सकते हैं उसकी और एक छोटा चमच मैंने इसमें चिल्ली ओईल एड किया है आपके बस चिल्ली ओईल ना हो आप उसको स्किप कर सकते हैं अब इसकी जगा एक छोटा चमच बर के सीज़वाइन सॉस का एड कर दीशे बहुत बड़ी ऐससे टेस्ट आएगा और इसके साथ में आपने आदा छोटा चमच कुटी काली में स्ट्राइड करनी है या फिर आप बाइड पेपर पॉडर का यूज़ भी कर सकते हैं अच्छी तरह से नूडल्स के साथ सीजनिंग को मिक्स कर लेते हैं और इसके बड़ आपने कम स्कम एक से डेज मिन तक नूडल्स को न अच्छी तरह से गर्म कर लेना है सबजियों के साथ में तो मैं तो यहाँ पे लेडल से मिक्स कर रहा हूँ अगर आप इस तरह से मिक्स नहीं कर पाते हैं तो आपने दो पल्टे लेने हैं और उन से न अच्छी तरह से नूडल्स को न गर्म करना है अच्छे से मिक्स करना है और थोड़े से noodles मैंने देखे बीच में तोड़ भी दे थे क्योंकि जो लंबे लबे noodles होते हैं आप समय चिपके रहते हैं अच्छी तरह से वो गर्म नहीं हो पाते हैं और के देखे अच्छी तरह से आपने noodles को फ्राई करना है तब यह अच्छा इनमें टेस्ट आता है घर मे करके रखा था वो भी आपने इसमें add कर देना है और थोड़ा सा मैंने इसमें egg बचा लिया था गार्ण शींग के लिए अब इनको भी अच्छी तरह से mix कर लेते हैं noodles के साथ में तो इस तरह से आप चिल्दी garlic egg noodles पना के देखे जब और दस टेस्ट आएगा तो friends आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगोगा like share comment चुरूर कीजिएगा okay friends thank you